वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें अब दोस्तों में शावाज आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आज आपके लिए मैं एक बिल्कुल डैड डिवरी प्लेट लेकर आया हूं तो जो आपने स्क्रीन पर डिवरी प्लेट देख रहे हैं वे बिल्कुल डैड है उसके डिस्क भी रूटेट नहीं कर रह आया जब हम इसके अंदर डिस्क को लगा रहे हैं तो आज मैं आपको step by step सिखाने वाला हूं कि इस प्रॉब्लम को बड़ी ही आसानी से किस तरी किसे दूर किया जाता है तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं है ठेट सबसे पहले हम इसकी पावर सप्लाई को चेक कर लेते हैं कि क्या है सही है इसके लिए इसकी Flash पर हम्यों red को चेक कर लिए तो इसकी 32 वी पिन पर हम इसकी konservór करेंगे जो किपावर सप्लाई से आएगी तो ये देखिए ये हमारी flash memory लगे हुई है और इसकी ये वाली 32 पीन है और जैसी मैं इस पर voltage measure करता हूँ ये देखिए VCC voltage इस पर 5 voltage ये 4.8 के गरीब voltage इस पर आ रही है तो हमारी power supply बिल्कुल ठीक तरीके से work कर रही है अब हमें दो वोल्टेज और चेक करनी है एक 3.3 voltage जो इस IC की पिन नंबर इस वाली पिन पर आएगी 3.3 voltage और एक 1.2 voltage ये देखिए voltage drop हो रही है 3.3 आनी चाहिए लेकि नहीं आ रही है तो इसी problem को अब हम चेक करते हैं कि ये कहां पर voltage drop हो रही है और इससे आगे आप ये देखिएैं यहां पर दो डाइवड लगे हुए हैं और आप देख सकते हैं डाइउड से voltage पास नहीं हो रही है और यह open हो चुका है एक देखिए voltage 0.7 जो इसकी junction voltage है वही दिखा रहा है लेकिन दूसरा वाले diode से voltage पास हो रही है लेकिन पहले वाले से नहीं हो रही है आप देख सकते हैं फ्लैश मेमोरी पर वोल्टेज बिल्कुल ठीक आ रही है 4.8 गरी वोल्टे आ रही है जो बिल्कुल ठीक है और डायोट यह दो लगे हों है देखिए यह इसमें आ रही है बिल्कुल ठीक है और जो नीचे वाला डायोट है यह देखिए यह वोल्टेज को पास नहीं कर रहा है ओपन हो चुका है तो फ्रेंड इस लिए हमारी वोल्टेज आई सी पर कमा रही है तो अब हम इस डायोट को चेंज करेंगे झाल झाल करें दोस्तो आपको बीडियों अच्छे लगी dit प्लीज वीडियों करें और लाइक करें दोस्तो आपきます जोड़ना चाहते हैं तो एकम्माल प्लीज ईमेल को स्टीश को लाइक जोओ करना में पर चाहते हैं फ्रैंड चेल को स nac जाते हैं और सfので रामपरम को खोलो को ना बिर्गुल ना भूलें धन्यवाद अस्सलाम अलेकुम